आज हम सीखेंगे कि छोटे बच्चों को Less Than और greater than का साइन लगाना किस तरीके से समझाया जाता है। Less Than और greater than का साइन हम तब लगाते हैं जब हमें दो numbers को कंपेयर करना पड़ता है। कभी-कभी नंबर इक्वल होते हैं तो उसके लिए हम इक्वल्स टू का साइन का इस्तेमाल करते हैं। छोटे बच्चों को Less Than और greater than का साइन लगाने के लिए दो तरीक़ों से समझाया जाता है, अबैकस के थ्रू और number line के थ्रू। कई बार ऐसा होता है कि जो चीज़ बड़ों के लिए बहुत आसान होती है वो छोटे बच्चों के लिए समझनी उतनी आसान नहीं होती, थोड़ा उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए अबैकस और number line का आप इस्तेमाल करके उन्हें बहुत आसानी से Less Than और greater than का के साइन का इस्तेमाल करना बता सकते हैं, क्योंकि कुल मिलाकर हमने उन्हें दो नंबर को कंपेयर करना ही सिखाना है। धीरे-धीरे जब वो प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप अंडरस्टैंड करने लग जाएंगे कि कौन सा नंबर छोटा है और कौन सा बड़ा। छोटे बच्चों को पढ़ाना है तो उसके लिए कुछ ऐसा होना चाहिए जो उन्हें इंटरेस्टिंग भी बनाकर रखे। तो उसके लिए आप सोच सकते हैं कि उनके पास है Allie the alligator. Allie the alligator की विशेषता ये है कि ये हमेशा बड़े नंबर को ही खाता है। इसका मतलब है कि जो ओपन माउथ है एलिगेटर का वो हमेशा बड़े नंबर की तरफ ही आएगा। अब हम दो numbers को कंपेयर करेंगे, नंबर सेवन और नंबर थ्री को, और हम दोनों ही तरीकों से इस नंबर को कंपेयर करेंगे। पहले हम लेते हैं अबैकस के थ्रू। अबैकस के अकॉर्डिंग अगर नंबर सेवन है तो उसके लिए हमें सेवन बीट्स लेनी पड़ेंगी जो कि है ये, और नंबर थ्री के लिए हमें थ्री बीट्स लेनी पड़ेंगी। अब देखने से ही बच्चों को ये पता चल जाएगा कि नंबर सेवन में ज़्यादा बीट्स हैं और नंबर थ्री में कम। इसका मतलब नंबर सेवन बिगर है नंबर थ्री से। अब इसी चीज़ को हम number line के अकॉर्डिंग समझेंगे। number line के अकॉर्डिंग जो नंबर number line में पहले आता है वो हमेशा छोटा नंबर होता है। इसका मतलब ये है कि नंबर थ्री जो है वो स्मॉलर है नंबर सेवन से, और यही बात हमें अबैकस भी कह रहा है कि three beads are lesser than seven beads. तो इसका मतलब है कि एली the alligator जो हमेशा बड़े नंबर को अपना शिकार बनाता है वो नंबर सेवन को खाएगा। इसका मतलब ये है कि नंबर सेवन की तरफ greater than का साइन लगेगा। Number seven is greater than number three.
इसी बात को समझने के लिए अब हम दो डिजिट के नंबर को लेंगे। हम हमेशा नंबर लेफ़्ट टू राइट पढ़ते हैं, नंबर 54 एंड नंबर 29। अब ऐसे में हमें दोनों नंबर को कंपेयर नहीं करना, हमें दोनों नंबर की जो टेंस प्लेस की डिजिट है उसको कंपेयर करना है। अगर वो डिजिट बड़ी है तो नंबर बड़ा है और अगर वो डिजिट छोटी है तो नंबर छोटा है। तो हमें 54 में 5 जो है वो टेंस प्लेस की डिजिट है और 29 में 2 जो है वो टेंस प्लेस की डिजिट है। तो हमें नंबर 5 और नंबर 2 को कंपेयर करना है। तो हम इसके लिए number line का इस्तेमाल करते हैं। हम यहाँ से चलते हैं और देखते हैं कि नंबर 2 जो है वो नंबर 5 से पहले आ गया है। इसका मतलब है नंबर 2 से बनने वाला जो नंबर है वो छोटा नंबर है और आप कह सकते हैं कि नंबर 54 जो है वो बड़ा नंबर है। अब इसी बात को हम अबैकस के थ्रू समझते हैं। अबैकस के अकॉर्डिंग नंबर 5 में 5 बीट्स हैं और नंबर 2 के लिए हम 2 बीट्स लेंगे। आप जब भी बच्चों को समझाएं तो दोनों मेथड को एक साथ मिक्स करके ना समझाएं। अगर आप अबैकस के थ्रू समझा रहे हैं तो अबैकस के थ्रू समझाएं और अगर बच्चे अबैकस से नहीं समझ रहे हैं तो आप number line के थ्रू उन्हें समझा सकते हैं। प्रैक्टिस करने के लिए आप दोनों मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नंबर 5 में 5 बीट्स हैं और नंबर 2 में 2 बीट्स हैं। देखने से ही पता चलता है कि नंबर 5 में ज़्यादा बीट्स हैं। It shows that number 52 is bigger than number 29। सीधा पता चलता है कि नंबर 54 जो है वो 29 से बड़ा है। तो एली the alligator जो है वो हमेशा बड़े नंबर को ही अपना शिकार बनाता है, तो वो क्या खाएगा? नंबर 54 को अपना शिकार बनाएगा। जो ओपन माउथ है एलिगेटर का वो हमेशा बड़े नंबर की तरफ ही आएगा। हमने अब जो नंबर लिए हैं उनमें से एक नंबर सिंगल डिजिट का नंबर है और एक नंबर डबल डिजिट का नंबर है। बच्चों को हमेशा ये बात समझाएं कि सिंगल डिजिट का नंबर हमेशा ही छोटा नंबर होता है according to double digit number. अब नंबर 7 छोटा है और स्मॉलर है नंबर 25 से, तो एली the alligator जो हमेशा बड़े नंबर को ही अपना शिकार बनाता है वो खाएगा 25 को। Number 25 is bigger than number 7। तो ओपन माउथ जो एलिगेटर का है वो नंबर 25 की साइड पर आएगा।
उम्मीद है कि इस तरह से अगर आप बच्चों को पढ़ाएंगे तो उन्हें जल्दी से ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। keep growing, keep practicing.